रीठी क्षेत्र के समस्त किसानों ने आज दोपहर एक बजे सहकारी बैंक में उपस्थित होकर किसान एकता जिंदाबाद के नारे लगाए व नारे लगाते हुए माननीय कलेक्टर महोदय जी के नाम तहसीलदार महोदय जी श्रीमती पूर्वी तिवारी को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में कहा गया कि समितियों में दिनांक 25 जनवरी के पश्चात शासन के निर्देश अनुसार रिठी जनपद क्षेत्र के पाँच समितियों में लगभग 36,811 किलो की तुलाई हो चुकी है, किंतु आज दिनांक तक क्षेत्र के किसान की धान ऑनलाइन फीडिंग साइट नहीं खुल पा रही है, जबकि वर्तमान में किसानों के यहां शादी को लेकर समस्या सामने आ रही है और पैसे की बहुत आवश्यकता है तथा फिटिंग न होने की वजह से किसानों को पैसे के लिए दर बदर भटकना पड़ रहा है। वहीं ज्ञापन में समस्त किसानों ने चेतावनी दी है कि तीन दिन के अंदर यदि समस्त किसानों की फिटिंग के साथ पैसा नहीं आता तो दिनांक 25 फरवरी को दोपहर 12 बजे से बिजली विभाग के सामने चक्का जाम करने के लिए मजबूर हो जाएंगे, जिसकी पूरी जवाबदारी शासन प्रशासन की होगी। रीठी संवाददाता हरिशंकर बैंन रिपोर्ट।
बाईस तारीख हो गई, करीबन एक माह हो गई धान तुले।
जी। जी। जी।
तो इसके माध्यम में हम लोग कलेक्टर के पास भी गए, तहसीलदार के मैडम के पास भी गए, कोई सुनने वाला नहीं।
जी।
इसलिए हम आज ज्ञापन सौंप रहे हैं कि हमारी धान चढ़ना चढ़ेगी या नहीं चढ़ेगी,
पोर्टल खोला जाए।
जी।
इसका हमें जवाब चाहिए
किसके नाम का सौंप रहे हैं ज्ञापन?
कलेक्टर के नाम से।
कलेक्टर के नाम से। कहाँ के रहने वाले हैं?
हम मैं मोहास का रहने वाला हूँ, सीताराम पटेल।
क्या नाम है आपका? ठीक। समस्या है।
हम लोग आज एक महीने से परेशान हैं धान खरीदी होने के बावजूद भी।
जी।
पहले भी धान आ गई थी, बोरी बारदाना उपलब्ध नहीं था।
जी।
उसके बाद शासन ने 25 तारीख के बाद उपलब्ध कराई, अब धान नहीं चढ़ रही है।
जी। जी।
हम लोग आज एक महीने से परेशान हैं।
जी।
हम लोग के पास भी अब समस्या है, अब क्या किया जाए इसके लिए? धान नहीं चढ़ाई जा रही है।
जी। कहाँ के रहने वाले हैं?
हम मझगवां के हैं, रोहित अग्रवाल।
क्या नाम है आपका?